Hello friends, welcome to my channel. ये है हिंदी का बुक, क्लास वन का, नाम है उन्मेष। इसका हम chapter नाइन आज पढ़ाएँगे आपको। देखिए, नाइन में है चिड़िया आई पानी पीने। सूरज चमचम चमक रहा है, आसमान में दमक रहा है, धरती पर वह धूप बिछाकर देखो कैसा बमक रहा है। प्यासी फिरती चिड़िया रानी, उसे चाहिए ठंडा पानी। लाओ ना मिट्टी का थाली, भर दो उसको गुड़िया रानी। गर्मी के गर्म महीने चिड़िया आई पानी पीने। ये गर्मी के मौसम के बारे में है। जो प्यास लगती है तो कैसे व्याकुल हो जाता है पशु पक्षी आदमी। ये लिखे हैं प्रयाग शुक्ल। आइए इसका क्वेश्चन आंसर देखते हैं। इसका क्वेश्चन आंसर है, सही मात्रा से सही शब्द का निर्माण करो। इसमें मात्रा लगाना है, ये हम लगा दिए हैं। दूसरा क्वेश्चन है, सही स्थान पर बड़ी ई की मात्रा लगाएँ। देखिए यहाँ रानी बड़ी की मात्रा लगाए, प्यासी, फिरनी, थाली, पानी। तीसरा क्वेश्चन है, सही शब्द पर टिक और गलत पर क्रॉस का चिन्ह लगाएँ। सूरज धरती पर चमक रहा है, धरती पर नहीं, क्रॉस लगेगा इसमें। प्यासी चिड़िया को ठंडा पानी चाहिए, सही। गर्मी के महीने गर्म होते हैं, बिल्कुल सही। चौथा क्वेश्चन है, सही शब्द पर गोला लगाओ। सूरज क्या कर रहा है? तो चमक रहा है। चिड़िया कैसी फिरती है? प्यासी। चिड़िया क्या पीने आती है? पानी। इसको मिलाना है, यहाँ मिला चुके हैं। चित्र पहचान कर नाम लिखो। यहाँ बादल का है तो यहाँ बादल लिखा हुआ है। इसमें दो चित्र हैं, सूरज और गुड़िया। और यहाँ पानी का टब है तो पानी लिखा हुआ है। अब यहाँ क्वेश्चन आंसर है, सेवन में है, सूरज कैसे चमक रहा है? तो चमचम। चिड़िया क्यों फिरती है? प्यास के कारण। पानी किसमें भरने के लिए कहा गया है? तो मिट्टी की थाली में। गर्मी में महीने कैसे होते हैं? तो गरम। रानी किसे कहा गया है? तो चिड़िया को कहा गया है। आठवां क्वेश्चन है, सही उत्तर पर टिक का चिन्ह लगाएँ। सूरज दमक रहा है आसमान में। सूरज धरती पर धूप बिछाकर क्या कर रहा है? तो दमक रहा है। ठंडा पानी किसमें भरा गया है? तो मिट्टी की थाली में। नौवां क्वेश्चन है, वर्णों को सही क्रम में लगाकर शब्द लिखो। यहाँ उल्टा लिखा हुआ है, यहाँ पानी, मिट्टी, यहाँ सही मिट्टी ऐसे लिखा हुआ है। क्वेश्चन आंसर ख़त्म हुआ, chapter ख़त्म। अब हम लोग दसवां chapter की ओर बढ़ेंगे। आप लोग इसे लिख लीजिए कॉपी पर और इसको पढ़ के याद भी रखिए। फिर लॉकडाउन शुरू हो गया है तो अब हम लोग को घर से ही पढ़ना पढ़ाना है। अच्छे से पढ़िए, अब आप लोग को समय ज़्यादा मिलेगा, इसलिए खूब ध्यान से अच्छे से पढ़िए। Thank you so much.